StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों पूरे दुनिया में जिस प्रकार का क्लाइमेट चेंज हो रहा है, एनर्जी क्राइसिस के बारे में काफ़ी चर्चा हो रही है और कहीं ना कहीं इसी चीज़ को देखते हुए भारत ने डिसाइड किया था कि हम 2030 तक 500 गीगावाट ऑफ green energy ये अचीव करेंगे। लेकिन क्या ये इतना आसान होगा? क्या ये पॉसिबल है भारत के लिए अचीव करना, और अभी तक का प्रोग्रेस क्या रहा है? ये सारे चीजें हम डेटा के माध्यम से समझेंगे। आपको बहुत कुछ जानने को मिलने वाला है इस वीडियो के अंदर, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बता दूं कि 31 अगस्त से studyiq का एक बहुत ही स्पेशल बैच लॉन्च हो रहा है और स्पेशली क्योंकि इस समय ग्रेट लर्निंग डेज है, आप सबसे कम दाम पर, मतलब इससे कम दाम पर आपको फिर ये बैच नहीं मिलने वाला है, प्रतिज्ञा प्लस। अब इसमें खास बात मैं आपको बताता हूं। मान लीजिए 2025 का सिर्फ प्रीलिम्स भी अगर आप क्रैक कर लेते हो तो जो पूरा फीस आप अभी दे रहे हैं वो आपको रिफंड होगा। साथ ही साथ आपके पास कैश रिवॉर्ड जीतने का मौका है, क्योंकि इस बैच को लेने के बाद हर संडे अगले साल के प्रीलिम्स तक आपको एक टेस्ट कराया जाएगा और उसमें अगर आप टॉप रैंक लाते हो तो 11,000 रुपए का रिवॉर्ड हर टेस्ट में दिया जाएगा टॉप रैंकर को। तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, मोटिवेशन है आपका तैयारी करने का। ज्वाइन करने के लिए वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक और आपको यूज करना है ये कोड ANKITLIVE ताकि आप मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकें। और इसके अलावा अगर आप MCQs attempt करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी MCQs हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये समझते हैं कि एग्जैक्टली हम क्या बात कर रहे हैं। देखिए, 15 अगस्त को जब नरेंद्र मोदी जी ने लाल किले से अपना स्पीच दिया था तो उसमें उन्होंने वापस से भारत का जो एम्बिशियस गोल है उसको दोहराया। और ये गोल क्या है कि भारत 2030 तक 500 gigawatt of non fossil based energy capacity establish करना चाहता है, जिसके अंदर सोलर होगा, विंड पावर होगा, बायोमास होगा, स्मॉल हाइड्रो पावर होगा, इसके अलावा जो लार्ज हाइड्रो पावर और न्यूक्लियर पावर भी होगा। तो ये सब मिलाकर हम कहेंगे नॉन फॉसिल बेस्ड एनर्जी। देखिए, मैं आपको एक चीज बता दूं, जो भारत ने टारगेट रखा था 2022 तक हम 175 gigawatt of renewable energy establish कर लेंगे, ये हम अचीव नहीं कर पाए थे। अब ध्यान से समझिएगा, इसमें अंतर है। जब हम बात करते हैं नॉन फॉसिल बेस्ड एनर्जी की तो इसमें आपका न्यूक्लियर और लार्ज हाइड्रो पावर भी आता है, लेकिन जब हम सिर्फ renewable energy की बात करते हैं तो इसमें सोलर, विंड, इस तरह के प्रोजेक्ट्स आते हैं। तो हमारा जो पहले का मेन टारगेट था renewable energy अचीव करने का 175 गीगावाट का 2022 तक, वो हम अचीव नहीं कर पाए थे। और इसीलिए सरकार ने भी बड़ा ही स्मार्टली क्या किया, जो लार्ज हाइड्रो पावर है उसको इसके अंदर इंक्लूड कर दिया और भारत सरकार ने कहा कि हम non fossil based energy achieve करना चाहते हैं। तो देखिए, यहां पर अगर मान लो हम 500 गीगावाट अचीव भी करना चाहें तो क्या ये पॉसिबल है और टारगेट क्या होना चाहिए? देखिए, टारगेट यह है कि 2030 तक हर साल अब भारत को 46 गीगावाट ऑफ कैपेसिटी ऐड करना पड़ेगा। अगर हम ये कर पाएं तभी जाकर 2030 तक 500 गीगावाट ऑफ एनर्जी का कैपेसिटी हम अचीव कर पाएंगे। और कहीं ना कहीं अगर आप आउटलुक देखोगे तो चीजें काफी इंप्रूव हो रही है। मैं आपको बताता हूं कैसे, क्योंकि 2024 में अकेले अगर आप देखिए तो भारत ने already 15 gigawatt of capacity achieve कर ली है। अब ये मायने क्यों रखता है मैं आपको बताता हूं। ये अगर आप देखोगे 2017-18 से भारत का कितना एडिशन रहा, ये हर 6-6 महीने का गैप दिखा रहा है। तो यहां पर अगर आप देखिए 2023 में हमने सिर्फ 13.7 गीगावाट कैपेसिटी ऐड किया था, लेकिन 2024 में अकेले अभी तक 15 गीगावाट अचीव कर चुके हैं। मतलब जितना हमने 2023 में पूरा अचीव किया था वो ऑलरेडी 6-7 महीने में 2024 में अचीव हो चुका है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अब हम चीजें काफी अच्छे से इंप्रूव कर रहे हैं और अगर हर साल 2027-28 तक और 2030 तक 50 गीगावाट कैपेसिटी अगर हम ऐड कर पाएं तो यहां पर जो हमारा 500 गीगावाट का जो टारगेट है वो भी हम अचीव कर पाएंगे। लेकिन जरूरी क्या है कि हर साल 50 गीगावाट ऑफ एनर्जी ऐड होना चाहिए, Green Energy की जो हम बात कर रहे हैं। तो इसके लिए जरूरी हो जाता है कि जो प्रोजेक्ट्स की बिडिंग है वो अच्छे से कंप्लीट की जा सके। और मैं आपको बता दूं, सरकार का यह कहना है कि वो ऑलरेडी 2027-28 तक हर साल 50 गीगावाट जो एडिशनल कैपेसिटी है ऐड करने का वो यहां पर बुलाएगा। और साथ ही साथ मैं आपको यह भी बता दूं कि सेंटर की तरफ से, मतलब कि यहां पर जो इनिशिएटिव्स लिए गए हैं अलग अलग गवर्नमेंट की तरफ से, उनके द्वारा यह कहना है कि सरकार जितना भी बिडिंग कराती है, मान लो अगर सरकार ने 50 गीगावाट की बिडिंग कराई कि हम इतना कैपेसिटी ऐड करना चाहते हैं इस साल, तो उसमें से 95% कंप्लीट हो जाता है। ये काफी हद तक देखने को मिला है। तो जितना भी बिडिंग होगा ये काफी हद तक श्योर है कि 2030 तक अगर ये कंप्लीट हो जाती हैं चीजें तो हम ये टारगेट अचीव कर पाएंगे। वैसे मैं आपको बता दूं, अगर आप भारत का पोजीशन देखोगे पूरे दुनिया में तो हम fourth largest renewable power capacity में आपको देखने को मिलेगा। या आप देख सकते हो यहां पर जो टोटल renewable energy capacity है उसमें भारत फोर्थ नंबर पर है। सबसे ज्यादा ऑब्वियस सी बात है चाइना, फिर यूएस, फिर ब्राजील, इंडिया एंड then आता है आपका जर्मनी। यहां पर क्वेश्चन यह भी है कि भारत थर्मल पावर जो कोयले से एनर्जी निकलती है हम उसको गिव अप क्यों नहीं कर पा रहे हैं, हम सिर्फ renewable energy पर क्यों नहीं फोकस कर रहे हैं? ये काफी लाजमी सवाल हो सकता है बहुत से लोगों का। तो मैं आपको बता दूं कि 2017 में अगर आप देखोगे भारत का जो टोटल कैपेसिटी था एनर्जी प्रोड्यूस करने था उसमें 66% अकेले कोयले का था, लेकिन ये घटकर अब हो गया है 55%। देखिए यहां पर अगर आप देखोगे तो जो renewable energy है वो धीरे धीरे हमारा शेयर ओवरऑल एनर्जी कैपेसिटी में बढ़ रहा है और जो कोयले वाली एनर्जी है उसमें आपको लगातार गिरावट देखने को मिलेगी, लेकिन उतनी बड़ी गिरावट नहीं हुई है। क्योंकि अगर आप देखिए renewable energy का जो शेयर है वो आपका 18% से 33% बढ़ा है 2017 से लेकर 2024 के बीच में। वहीं अगर आप थर्मल पावर की बात करें तो ये 66% से गिरकर 15% हुआ है। तो यहां पर प्रॉब्लम क्या है ना कि हम तेजी से कोयले की डिपेंडेंसी कम नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि भारत एक डेवलपिंग कंट्री है, हमें एनर्जी की काफी आवश्यकता है, इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता है। तो हम यहां पर कोयले वाला जो प्लांट है उसको गिव अप नहीं कर सकते। हमारा पावर डिमांड इतना ज्यादा हो रहा है कि हमें कोयला भी इस्तेमाल करना पड़ रहा है और साथ ही साथ renewable energy की जो कैपेसिटी है वो भी बढ़ानी पड़ रही है। सिर्फ यही नहीं, यहां पर आपको मैं बता दूं, Bharat already 240 gigawatt of operating coal power capacity रखता है और 97 गीगावाट ऑलरेडी अंडर डेवलपमेंट है। मतलब हम और ज्यादा कोयले वाली जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है वो हम प्रोजेक्ट्स को स्टैब्लिश कर रहे हैं। और इसी साल यहां पर पावर मिनिस्ट्री ने भी कहा था कि 13.9 गीगावाट और जो कोल फायर्ड पावर प्लांट है वो ऐड किए जाएंगे, जो कि पिछले 6 साल में सबसे ज्यादा है। और इसी की वजह से अगर आप देखिए जो COP28 हुआ था दुबई में पिछले साल दिसंबर के महीने में, उसमें भारत और चाइना ने एब्सटेन कर दिया था कमिट करने से for tripling the global renewable energy capacity by 2030, क्योंकि इस वाले कमिटमेंट में यह बोला जा रहा था भारत और चाइना से कि आपका जो कोल पावर प्रोजेक्ट्स है, जो प्लांट है, उसको खत्म करिए, उसको हटाइए। लेकिन भारत ने कहा कि देखिए ये पॉसिबल नहीं है हमारे लिए, हमें कोयले की भी आवश्यकता है और renewable energy दोनों की आवश्यकता है, क्योंकि हम तो डेवलपिंग कंट्री है, हमें यहाँ पर पॉपुलेशन लगातार बढ़ रहा है, एनर्जी डिमांड बढ़ रही है, तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हो कि हम कोयले वाला जो प्लांट है उसको खत्म ही कर दें? It is not possible for India, ये हमने साफ साफ कह दिया था। खैर यहाँ पर क्वेश्चन ये भी है कि अगर हम ये अचीव करना है तो जो राज्य हैं, जो स्टेट्स हैं, उनको बहुत अच्छा परफॉर्म करना पड़ेगा। तो क्वेश्चन ये है कि आखिरकार राज्य कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। देखिए इसमें कुछ ही ऐसे राज्य हैं जो कि इस कमिटमेंट को निभा रहे हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, राजस्थान और गुजरात में सबसे ज्यादा इंस्टॉल्ड रिन्यूएबल कैपेसिटी देखने को मिलेगा। कितना है? राजस्थान में अकेले 28 गीगावाट है और गुजरात में लगभग 27 गीगावाट है। उसके बाद तमिलनाडु आता है 20 गीगावाट, फिर Karnataka 17 gigawatt, then Maharashtra 13 gigawatt and then Andhra Pradesh and Madhya Pradesh. तो मैं आपको बता दूं कि सरकार ने इन राज्यों के लिए एक अलग से स्कीम लॉन्च करने की कोशिश की है। यहां पर इसको बोला जा रहा है ट्रांसमिशन स्कीम। मतलब इन राज्यों में जो जहां पर लगभग 66 गीगावाट एनर्जी प्रोड्यूस हो रहा है renewable energy, उन सभी इलेक्ट्रिसिटी को एक साथ एकत्रित किया जाए। मतलब कि यहां पर जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी है उसको इंटीग्रेट करना, एक ग्रिड में लेकर आना, क्योंकि जब तक आप उसको ऐसा नहीं करोगे हम उसको प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे। तो यहां पर राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया, तमिलनाडु हो गया, कर्नाटका हो गया, इन सभी राज्यों को एक पर्टिकुलर इंटीग्रेट करना, उनकी जो renewable energy बन रही है, जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है renewable energy से, उनको एक इंटीग्रेट करके एक साथ लेकर आना ताकि उसका सही इस्तेमाल किया जाए, ये यहां पर कोशिश की जा रही है। इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो जो state run solar energy corporation of India limited है, उन्होंने आइडेंटिफाई किया है पोटेंशियल जोन इन 8 स्टेट, करीब 8 राज्यों में पोटेंशियल है 181 Gigawatt of solar energy produce करने का, ये आइडेंटिफाई किया गया है, तो उसको यूटिलाइज किया जाएगा। फिर इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि अभी तक जितना भी renewable energy पर फोकस हुआ है भारत में, उसमें सोलर एनर्जी ने काफी ज्यादा रोल प्ले किया है। ऑल्दो अभी भी रोल प्ले कर सकते हैं। आपको याद होगा सरकार रूफ टॉप सोलर एनर्जी के लिए एक अलग से स्कीम लेकर आई है ताकि जितने लोगों के घरों पर छत है वहां पर रूफ टॉप सोलर प्लांट लगाया जा सके। लेकिन जरूरी यह भी है कि इसके अलावा भी जितने भी renewable energy के सोर्स हैं, जैसे विंड एनर्जी, इसके ऊपर भारत ने अभी तक उतना फोकस नहीं किया है, तो उसको भी हमें यूटिलाइज करने की जरूरत है। अब देखिए अल्टीमेटली सवाल यही उठता है कि इन सारे चीजों को अचीव कैसे हम कर पाएंगे जब यहां पर हमारे पास प्रॉपर फाइनेंस होगा। तो यहां पर बजट का रोल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और मैं आपको बता दूं कि इस साल वाला बजट अगर आप देखोगे 2024-25 में काफी अच्छा खासा एलोकेशन किया गया है ministry of new and renewable energy को। यहां पर बताया जा रहा है कि पिछले साल के मुकाबले, मतलब पिछला साल जितना बजट एलोकेट किया गया था उससे 90% ज्यादा एलोकेशन इस बार किया गया है। और जो रिवाइज्ड एस्टिमेट अगर आप देखोगे पिछले साल के मुकाबले तो 147% का आपको जंप देखने को मिलेगा। और आप देख सकते हैं कि renewable energy इनिशिएटिव्स के लिए सरकार ने 18-19 हजार करोड़ रुपए ये आपका एलोकेट किया है। और बताया ये भी जा रहा है कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा बूस्ट मिलने वाला है इस बजट की वजह से। लेकिन साथ ही साथ एक और चीज बोला गया है कि यहाँ पर हमें थोड़ा सा कॉशियस रहना चाहिए। सरकार बजट तो एलोकेट कर देती है लेकिन उसको प्रॉपर यूटिलाइज नहीं किया जाता है। अगर आप सिर्फ 2022-23 को छोड़ दें, इसको अगर आप छोड़ दें, बाकी जितने भी अगर आप बजट देखोगे उसमें सरकार ने जितना बजट एलोकेट किया था उससे कम यूटिलाइज किया गया। आप सभी में देख सकते हो यहाँ पर, मतलब सरकार जितना पैसा देना चाहती है उसको प्रॉपर यूटिलाइज नहीं किया जाता। सिर्फ 2022-23 में आप देख सकते हो जितना बजट एलोकेट किया गया था उससे ज्यादा खर्चा किया गया है। तो जरूरी यह हो जाता है कि अगेन यहां पर जो सरकार ने इस बार 18-19 हजार करोड़ रुपए दिए हैं, एलोकेट किए हैं, उसको उससे भी ज़्यादा यहाँ पर जब तक हम यूटिलाइज नहीं करेंगे हमारा 500 गीगावाट का जो टारगेट है वो शायद अचीव नहीं हो पाएगा। और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ों पर फोकस करना है। यहाँ पर बताया यह गया है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर इसके अलावा यहाँ पर जो ऑनगोइंग प्रोग्रेस है, जो चैलेंजेस वगैरह हैं, उसको स्विफ्टली जो है एड्रेस करने की आवश्यकता है। तो I hope कि आपको अब समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर 500 गीगावाट का जो टारगेट है क्या वो अचीवेबल है कि नहीं है। बिल्कुल अचीवेबल है। जरूरी है कि यहाँ पर क्या प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन होता है कि नहीं प्रोजेक्ट्स का। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आप सभी के लिए, क्या बता सकते हो यहाँ पर जो high temperature solar thermal energy storage system होता है जिसके अंदर बड़ी बड़ी मात्रा में हीट जो है उसको स्टोर किया जा सकता है, तो उसके अंदर जो सबसे कॉमन मटेरियल इस्तेमाल होता है वो कौन सा है, इनमें से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो MCQs हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको PDF चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप प्रतिज्ञा प्लस बैच लेते हो तो आपके पास कई सारे बेनिफिट्स हैं।
एंड ये वाला जो अमाउंट है इस पर आपको फिर से नहीं मिलने वाला। जो कोर्सेज हैं, बैचेज हैं, तो ये लास्ट चांस है आपके लिए। 31 अगस्त से नया ये प्रतिज्ञा प्लस बैच स्टार्ट हो रहा है। इसमें बहुत सारे बेनिफिट्स मैंने आपको बताया। Use this code AnkitLive to get maximum discount during the great learning days. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time. Till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।